Hello DC fans, welcome back to my channel Dastan TV. तो फ्लैश मूवी से रिलेटेड एक और बड़ी अपडेट हमें देखने को मिल रही है। एक स्कूपर हैं व्यूअर एनन, इनके बारे में आप जानते होंगे, यही वो स्कूपर हैं जिन्होंने ये रिपोर्ट दी थी कि स्नाइडर कट जो है वो कैनन होने वाला है फ्लैश मूवी से। और भी इनके कुछ स्कूप्स हैं, ज़्यादातर सच साबित हुए हैं। तो इन्होंने एक नया स्कूप दिया है फ्लैश मूवी से रिलेटेड कि Jeremy Irons, जिन्होंने अल्फ्रेड का रोल प्ले किया है जैक स्नाइडर की ट्रिलॉजी में, वो फ्लैश मूवी में भी नज़र आने वाले हैं। और इस न्यूज़ को दोबारा कंफर्म किया था the flash movie news, जो एक ट्विटर हैंडल है और फ्लैश मूवी से रिलेटेड अपडेट देता है, उन्होंने भी इस न्यूज़ को कंफर्म किया और ये भी कहा कि Jeremy Irons के जो अल्फ्रेड का कैरेक्टर है वो एक छोटा मोटा रोल नहीं बल्कि एक सिग्निफिकेंट रोल है, यानी वो खुद ऑन कैमरा नज़र भी आएंगे बाय फेस, और जो बैटफ्लिक है उसकी मदद भी करेंगे हाइस्ट के दौरान। हाइस्ट का सीन आपको याद होगा, फ्लैश मूवी से रिलेटेड कुछ behind the scene pics leak हुई थी जिसमें हमें एक चेज सीन दिखाया जा रहा था बैट साइकिल का, तो शायद वही हाइस्ट वाला सीन है। और इस दौरान वो batfleck की मदद भी करेंगे ऑन रेडियो, जैसे होता है ना कि रेडियो के थ्रू कांटेक्ट करके उनकी मदद करते हैं। तो बहुत ही ज़्यादा गुड न्यूज़ है क्योंकि Jeremy Irons के अल्फ्रेड का कैरेक्टर मुझे तो पर्सनली बहुत ज़्यादा पसंद आया था, लेकिन मैं एक बात कहूँगा कि उन्हें पूरे तरीके से एक तरीके से फ्लैश आउट करने का अपॉर्चुनिटी उनको नहीं मिली थी। अब स्नाइडरवर्स फ्यूचर में रिस्टोर होता है तो अल्फ्रेड हमें देखने को मिलेंगे, लेकिन इस बात की खुशी है कि फ्लैश मूवी में वो नज़र आ रहे हैं। अब गाइस अगर हम Ezra Miller के अरेस्ट की जो कंट्रोवर्सी है, अगर इसको हम थोड़ी देर के लिए साइडलाइन कर दें या साइड में कर दें, तो एक जो बहुत अच्छी बात है वो ये है कि फ्लैश मूवी से रिलेटेड अभी तक जितनी भी न्यूज़ेज आई हैं वो सब पॉजिटिव न्यूज़ ही आई हैं, यानी गुड न्यूज़ ही आई हैं। इसकी जो टेस्ट स्क्रीनिंग है उससे भी पॉजिटिव रिस्पॉन्स मिल रहा है। और बेन एफ्लेक ने ये भी कहा था कि उन्होंने फ्लैश मूवी में जो बैटमैन के सीन्स फिल्म किए हैं वो उनके स्टोरी आर्क के बेस्ट सीन्स हैं। और क्योंकि वार्नर ब्रदर्स ने इस मूवी को डिले कर दिया है, इसलिए जो CGI VFX इस मूवी का होने वाला है उसमें कहें तो किसी भी तरीके की कमी नहीं रहेगी, सब टॉप नॉच रहेगा। तो जितना भी अभी तक न्यूज़ निकल के आई है इस मूवी से रिलेटेड वो पॉजिटिव न्यूज़ ही है। तो अब देखना होगा कि मूवी का ट्रेलर कब आता है, तभी हम लोग कुछ डिसाइड कर सकते हैं इस मूवी के बारे में। फिर भी मुझे उम्मीद है कि बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल रहेगी और डीसी अपने मल्टीवर्स को शोकेस करेगा ऑडियंस को। तो dceu Updates के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you.